तो वारारसी में गंगा की लहरों की तस्वीरें आपको मैं टीवी स्क्रीन पर यहां से दिखाना चाहूँगा कि यहां पर गंगा की लहरों में सैकडों की तादात में आपको बोट नजर आ रही होगी बोट एक साथ में चल रही है और उसके पीछे वज़ा है बोट रैली का आयोजन केंद्रिये मंत्री हरदीपुरी ने बोट रेली को फ्लैग आफ किया है और ये बोट रेली अब इसकी शुरुवात हो चुकी है इस बोट रेली के पीछे मकसद ये है कि कई सेखों की संख्या में 500 से जादा ऐसी नावे हैं जो डीजल में चलती थी और डीजल आधार कि तादात में आपको टीवी स्क्रीन पर जो नजर आ रही है नावें वो अब सी एंजी में कनवर्ट हो गई हैं सी एंजी आधारित हैं और ये अब ग्रीन फ्यूल एनरजी के तहत केंद्र सरकार ये स्टेप केंद्र सरकार ने उठाई है और इस समय उसी की तस्वीरें है हेल्दी कमटिशन है और सी एंजी बोट रैली का आयोजन किया जा रहा है ग्रीन फ्यूल एनरजी के तहप और दूसरी तरफ मैं तस्वीरें दिखाऊंगा राइट साइड में ये विश्व का पहला ऐसा तैरता हुगा सी एंजी स्टेशन है वर्ड्स फॉस्ट फ्लोटि पैस मिल सकती है और जो नामें सी एंजी में कनवर्ट कर दी गई हैं उनमें फ्यूल भरने का काम इस जगा से होगा और दूसरी तरफ दिखाएं राइट साइड में ये नमोगाट है नमोगाट की तस्वीरें शाम के वक्त यहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोग मौज कि गंगा की सफाई का कितना उसपर जोर दे रही है केंद्रसर्कार उसपर और कितनी जादा ज़रूरी है का और कि यहां पर आते जो देश विदेश से परेटक आते हैं आज जब गंगा के लहरों पर जैसे ही रैली के आयजन का कारिक्यम रखा गया उसके बाद दोपहर के एक बज़े के बाद से रात के आठ नो बज़े तक इस जगा पर जो सैर सपाटे के लिए लोग आते हैं आम दिनों में जो नामें च की रैली होगी और यहांसे निकल चुकी रैली का योजन सेको की तादात नामें इस समय आपको देख रही हैं 90 मिनट में 12 किल्यों मिटर यह दूरी दै करेंगी और फिलहाल गंगा नमो गाट की यह तस्वीरें की तस्वीरें साफ सुथी इस गंगा नजर आ रही है गंगा को लेकर सवाल उटते थे कि गंगा की साफ सफाई नहीं हो रही है लेकिन जब से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी बने है केंदर में मोदी सरकार आ रही है उसके बाद से इस पर बहुत जादा फोकस किया जा रहा है चाहे गंगा की सफाई हो यमना की सफाई है इन सब चीज़ों पर इसमय साफसफाई का कारिकम चल रहा है बहुत जोर दिया जा रहा है और उसी के चलते ही इसमय बोट रेली का आयोजन किया जा रहा है और बोट रेली ऐसी जो नामे इसमय अब सिन जी से चल रही है इस कार्क्रम में केंड्रिये, पेट्रोलियम मंतरी हर्दीव सिंग्पूरी के अलावा, राज्य सरकार के भी मंतरी शामिल हुए हैं, अधिकारी शामिल हुए हैं और केंड्र सरकार की लगातार यही कोशिश इसमें मैं बता दू कि इसमें 657 रजिस्टर्ड बोट हैं यहाँ लेकिन 587 डीजल से जो संचालित नौकाय थी उनको C&G में कनवर्ट कर दिया गया है और धीरे-धीरे कुछ ऐसी भी नावे बची हैं जो अभी डीजल से चलती हैं उनको भी आने वाले दुनों में C&G में कनवर्ट कर दिया जाएगा C&G जो बीजल से चलती थी नावे उनको ये सवाल खड़ा होता था कि उनकी वज़े से प्रदूशन बढ़ता है और गंगा प्रदूशित होती थी शहर प्रदूशित होता था लेकिन अब बीजल की तमाम रोबोट वो नामे सेकड़ों की तादात में उनको पर प्रत्वन अगे का काम कर रही है और उसी के तहत अब तमाम उन नावों को तमाम उन पोट्स को CNG में कनवर्ट कर दिया गया है और इस जगा पर जहां पर हम मौझूद है ये Kidney में किन्या मंत्री मुझूद है है पेट्रोलिय मंत्री और इस समय आप देखें हैं पैट्रोलिय हर्दी सिंगारी में इस क़्ुद ही हिस्सा लेने के लिए हुए है उन्नों ने इस जर्डी का आयोजन जो हो रहा है उसको फ्लैग आफ किया और केंद्रिय मंत्री भर्दीप सिंग्पुरी की मौजूदगी में इस समय यहां पर आप देखिए कि गंगा की लहरों भी किस बड़ी तादात में यहां पर बोट तैरती हुए नजारानी है शाम का नजारा शाम का समय और बहुत ही सरकार के मंत्री इसके लमा अधिकारी बड़ी संख्या में अधिकारी यहां पर मौजूद हैं लेकिन इस बीच में जो रैली का यूजन किया गया है वो इसलिए कि देश दुनिया को बनारस को मैसेज दिया जाए कि गंगा की सफाई कितनी जरूरी है क्योंकि उन तमाम जिश के साथ रवी सिंग वारारसी न्यूज इट इन इंडिया